Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. I hope you all are doing great. तो देखिए दोस्तों, गोपेश्वर चमोली में खुल गया है उत्तर भारत का पहला ऑर्किड संरक्षण केंद्र। तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पूर्व दोस्तों आप सभी को पता है, विगत एक दो साल में हम देख रहे हैं उत्तराखंड में बहुत से हमारे वनस्पति गार्डन, कंजर्वेशन सेंटर आदि खोले जा रहे हैं, जिसमें महत्वपूर्ण है जैसे कि लाइकेन गार्डन खोला गया मुंशियारी में, लाइकेन रिसर्च सेंटर खोला गया नैनीताल में। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं पहला वन हीलिंग सेंटर खोला गया देश का, वो रानीखेत में खोला गया, जहाँ पे जो डिप्रेस्ड लोग हैं वो आकर हीलिंग कर सकते हैं वनों में घूमकर। इसके साथ साथ अभी हाल में मैंने आपको करंट का एक टॉपिक दिया था, पहला जो क्रिप्टोगैमिक गार्डन है वो चक्राता रेंज में खोला गया था। क्रिप्टोगैमिक वो वनस्पतियाँ होते हैं जो बिना बीज के उगते हैं, यानी कि उत्तराखंड राज्य में बहुत से ऐसे कंजर्वेशन सेंटर और जो हमारे पार्क हैं वो बनाए जा रहे हैं, जो कि हर्ष का विषय है। अब यहाँ पे बात करते हैं आज हम उत्तर भारत का जो पहला ऑर्किड संरक्षण केंद्र है, यानी कि ऑर्किड कंजर्वेशन सेंटर है, ये गोपेश्वर में खोला गया दोस्तों, ठीक है। हालांकि न्यूज़ थोड़ा पहले की है और वीडियो मैं आज दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी डिटेल में जानेंगे कि क्या इसकी महत्वता है और क्या होता है ऑर्किड वगैरह। तो इसका जो ऑफिशियल उद्घाटन हुआ 30 जुलाई 2021 को हुआ। 30 जुलाई 2021 को इसका ऑफिशियल उद्घाटन किया गया। अब बात करते हैं ऑर्किड होता है क्या, तो ऑर्किड जैसा कि आप देख सकते हैं इमेज में आप देख सकते हैं, ये होता है ऑर्किड, ठीक है। तो ऑर्किड देखिए विभिन्न कलरों वाला एक सौगंधिक पुष्प है, यानी कि एक फूल है ये, लेकिन बहुत से कलरों में ये देखने को मिलता है हमको, ठीक है। और इसकी अगर बात करें जो महत्वपूर्ण विशेषता है दोस्तों ऑर्किड की, तो ऑर्किड हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसके लिहाज से तो महत्वपूर्ण है ही, साथ ही परागण वगैरह जो होता है ना उसमें भी महत्वपूर्ण ये भूमिका निभाता है, ठीक है। इसके साथ साथ ऑर्किड का जो फूल होता है ये बहुत लंबे समय तक तरोताज़ा बना रहता है, इसलिए इस फूल की बहुत ज़्यादा डिमांड है नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में, ठीक है। तो इसलिए ऑर्किड महत्वपूर्ण है और इसका संरक्षण भी महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं इसका जो बेसिक प्लेस है ऑर्किड गार्डन का, माफ़ कीजिएगा ये गार्डन नहीं है, ऑर्किड ये कंजर्वेशन सेंटर है, संरक्षण केंद्र है। तो वन विभाग के अंतर्गत है दोस्तों हमारा गोपेश्वर में वन पंचायत खल्ला है, तो वन पंचायत खल्ला की छः एकड़ भूमि में ये स्थापित है, ठीक है। और इसमें ऑर्किड की सत्तर प्रजातियां संरक्षित की गई। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। ऑर्किड जो गार्डन, ऑर्किड जो कंजर्वेशन सेंटर बनाया गया उत्तराखंड में, उसमें कितनी प्रजातियां रखी गई है, तो सत्तर प्रजातियां यहाँ पे संरक्षित हैं। और ध्यान ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों, जो ये हमारा ऑर्किड संरक्षण केंद्र है, इसका फ़ायदा ना केवल हमारा आ, प्राकृतिक लिहाज से देखने को मिलेगा, बल्कि हमारे जो अन्य लोग हैं, स्थानीय लोग हैं, उनको स्वरोजगार के रूप में भी देखने को मिलेगा। एक तो फूल यहाँ पे फूल बिकेंगे, उससे उनको फ़ायदा होगा और काम मिलेगा लोगों को वहाँ पे ना इस कंजर्वेशन सेंटर में। दूसरा फ़ायदा ये है दोस्तों कि इस कंजर्वेशन सेंटर में सवा किलोमीटर लंबा क्या किया गया है, ट्रैकिंग मार्ग भी बनाया गया है, ट्रैक बनाया गया है, ताकि जो टूरिस्ट हैं वहाँ पे आएंगे सैलानी और उस ट्रैक में घूम के ऑर्किड कंजर्वेशन सेंटर को देखेंगे और स्थानीय जो गाइड होंगे उनसे पूछेंगे इसके बारे में। तो इससे क्या होगा, स्थानीय गाइडों को नॉमिनल चार्ज भी मिल जाता है, जो गाइड चार्ज होता है, और वो बता भी पाएंगे वहाँ पर सैलानियों को, ठीक है। तो टूरिज्म भी बढ़ेगा और लोगों को फ़ायदा भी होगा, तो स्थानीय लोगों को आजीविका मिलेगी। हम पूर्वोत्तर राज्यों में देखते हैं लाइक सिक्किम वगैरह में, तो ये ऑर्किड गार्डन वगैरह बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, बहुत से सैलानी वहाँ पर विजिट करने जाते हैं और लोकल गाइड बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं उनसे यहाँ पर इसकी जानकारी देकर, ठीक है। अब ऑर्किड की बात करते हैं, ऑर्किड होता क्या दोस्तों? तो ऑर्किड वनस्पति जगत का एक सुंदर फूल होता है दोस्तों, और ये अपने रंग रूप आकार आकृति और लंबे समय तक ताज़ा बने रहने के गुण के कारण अंतर्राष्ट्रीय फूल बाजार में विशेष स्थान रखता है। ये सबसे बड़ी महत्वपूर्ण विशेषता है। और दूसरा, इसका पारिस्थितिकी में क्या योगदान है, यानी कि पर्यावरण में क्या योगदान है, तो पर्यावरण में भी इसका योगदान है दोस्तों, ठीक है। ये जो ऑर्किड की फूल रचना होती है ना, बहुत जटिल होती है, जो बॉटनी वाले होते हैं वो समझेंगे इस लैंग्वेज को, और जैव परागण जो होता है उसमें ये बहुत हेल्प करता है, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। ऑर्किड परिवार को देखिए दोस्तों किसके अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया, ये क्वेश्चन बना था फॉरेस्टर की 16 तारीख की शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में। 16 तारीख जो फॉरेस्टर का एग्जाम होता है 16 जुलाई को, उसकी सेकंड शिफ्ट में इसका फुल फॉर्म आया था सी I T S का, ठीक है। तो सी I T S का फुल फॉर्म होता है convention on international trade on endangered species of wild fauna and flora. समझते हो जो पादप और जगत है उसको बोला जाता है फोना फ्लोरा बोला जाता है, फोना और फ्लोरा हमने पढ़ा है, पादप जगत और जंतु जगत को। तो यहाँ पर सी I T S का फुल फॉर्म पूछा गया था फॉरेस्टर एग्जाम में, तो महत्वपूर्ण है। तो इसी सी I T S के अंतर्गत यानी कि convention on international trade on endangered species, तो इसके अंतर्गत हमारा ऑर्किड को भी सूचीबद्ध किया गया है। इसलिए किसी भी जंगली ऑर्किड के विश्व स्तर पर व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, अपने मन से हम व्यापार नहीं कर सकते इसका, ठीक है, तो ये प्रतिबंधित है। अगला देखिए, ऑर्किड को उनके जीवन प्रारूप के आधार पर तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है। तो ऑर्किड का जो फूल है दोस्तों, इसको तीन भागों में बांटा गया है। पहला होता है देखिए एपिफाइटिक, दूसरा होता है स्थलीय और तीसरा होता है माइक्रो हेट्रोट्रॉफिक, ठीक है, ध्यान रखेंगे माइको माइक्रो हेट्रोट्रॉफिक। और फिर हमारा देखिए जो पहला एपिफाइटिक ऑर्किड होता है वो कौन सा होता है, तो ये चट्टानों पे उगता है दोस्तों, और चट्टानों से ही अपना पोषण, जो चट्टानों पे पौधे उगते हैं उनसे ही अपना पोषण प्राप्त करते हैं। समुद्र तल से 1800 मीटर तक प्रचुर मात्रा में मिलता है दोस्तों ये पहला वाला एपिफाइटिक ऑर्किड, और इससे ज़्यादा ऊंचाई वाले क्षेत्रों में वृद्धि होने से इनकी संख्या घट जाती है। दूसरे टाइप का जो हमारा ऑर्किड है वो है स्थलीय ऑर्किड, ठीक है। तो ज़मीन पर पाए जाते हैं, पौधों या लताओं से अपना पोषण प्राप्त करते हैं, ये सीधे मिट्टी में उगते हैं तथा समशीतोष्ण और एल्पाइन क्षेत्रों में बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। तो एल्पाइन क्षेत्रों में जो हमारी फूलों की घाटी वगैरह है ना, तो वहाँ पर भी आपको बहुत सी इसकी प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं। तीसरा प्रकार है दोस्तों जो हमारा माइको हेट्रोट्रॉफिक ऑर्किड है दोस्तों, ये कवक या संवहनीय पौधों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं। ये ज़्यादातर एक्टो माइकोराइजल कवक से जुड़े होते हैं और समशीतोष्ण क्षेत्रों में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में परजीवियों के साथ इनका ग्रोथ होते रहती है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो ये तीन प्रकार के होते हैं ऑर्किड मुख्यतः, ये आपने जान लिया, बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिल गई। अब बात करते हैं, अभी तो जो ये कंजर्वेशन सेंटर है यहाँ पे केवल सत्तर प्रजातियाँ संरक्षित की गई हैं। ध्यान रखेंगे कंजर्वेशन सेंटर गोपेश्वर चमोली की बात हो रही है, इस सेंटर में अभी ऑर्किड की सत्तर प्रजातियाँ संरक्षित हैं। लेकिन अगर पूरे उत्तराखंड राज्य की बात करते हैं तो उत्तराखंड राज्य में ऑर्किड की दो सौ उनतालीस प्रजातियाँ पाई जाती हैं। विश्व भर में ऑर्किड की बीस हज़ार से ज़्यादा और भारत में तेरह सौ प्रजातियाँ पाई जाती हैं। और उत्तराखंड में जो ऑर्किड प्रजातियाँ टोटल पाई जाती हैं वो दो सौ उनतालीस हैं। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। इनमें मुख्यतः पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ का एक एरिया है जौलजीबी और गौर, गौरी गंगा की जो घाटी है वहाँ पर एक सौ सत्ताईस और गढ़वाल मंडल क्षेत्र में ऑर्किड की पचास से अधिक प्रजातियाँ हमारी मौजूद हैं। ठीक है, तो ये याद रखना है आपने। अब देखिए दोस्तों, जितनी भी हमारी ये दुर्लभ वनस्पतियाँ होती हैं ना, इनके रखरखाव के लिए, इनके आ, बोल सकते हैं रिसर्च के लिए हमारा एक विभाग बना हुआ है जिसका नाम है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग। ठीक है, ध्यान रखेंगे, Botanical Survey of India इसको बोलते हैं। तो ये भी मैंने इसमें ऐड कर दिया ताकि यहाँ से क्वेश्चन कभी जीएस सेक्शन में आपका बन जाए तो सही हो जाएगा। तो भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग, इसकी स्थापना हुई थी 1890 में। इसकी स्थापना का जो उद्देश्य था दोस्तों, वो पौधों के संसाधनों की खोज एवं आर्थिक गुणों के साथ पौधों की प्रजातियों का पहचान करना था। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने इसका पुनर्गठन किया था, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण। अब आप बताएंगे भारत, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण जो है दोस्तों 1890 में जिसकी स्थापना हुई थी, ये कहाँ पे हुई थी, ये बताएंगे। इसका जो मुख्यालय है कहाँ पे स्थित है। ठीक है, तो चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। ये था दोस्तों उत्तराखंड करंट अफेयर का एक महत्वपूर्ण टॉपिक। इस तरह के टॉपिक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं आपके लिए उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं और ग्रुप सी एग्जाम्स के लिए। So guys, thank you for watching. मिलेंगे आपको जल्दी नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग क्या करेंगे, अच्छे से अपनी स्टडी करेंगे, अपना ध्यान भी रखेंगे, खूब रिवीजन करेंगे, क्योंकि अब नेक्स्ट मंथ से आपका एग्जाम कैलेंडर रिलीज हो जाएगा और अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर बहुत ही महत्वपूर्ण महीने रहेंगे आपके लिए, जहाँ पे एग्जाम कंडक्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। ठीक है, so thank you for watching. अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।